सो बुझ्जी और भैरव के एनिमेटेट सीरीज के साथ ही कलकी के सिनेमेटिक युनिवर्स की भी शुरुवात हो चुकी है प्राइम वीडियोस पे आज 14-14 मिनेट्स के दो एपिसोड को रिलीज किया गया जिसमें फिलहल कलकी के इस वर्ड और बुझ्जी और भैरव के बीच के कनेक्शन को बताया गया है पर इसके अलावा भी इस मिनी एनिमेटेट शो में कलकी फिल्म के बारे में काफी कुछ रिविल किया गया है और इस वीडियो में इस animated show के review के साथ साथ हम उन सारी चीज़ों के भी बात करेंगे दोस्तों जो इस animation को film कलकी के साथ connect करता है तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का इस वीडियो बिने किसी देरी के तो मैं हूँ आपका होश प्रनाय और आप देख रहे हैं सुपर पॉप कल्चर सो सबसे पहले मैं अगर इसके animation की quality की बात करूँ जिसके उपर actually बात तो नहीं करना चाहिए क्योंकि ये कलकी का primary product नहीं है ये फिलालेक introductory और promotional show मातर है पर जैसे कि हमें news सुनने मिल रहा है कि after कल की movie इसे आगे continue किया जाएगा इसलिए इस show को season 1 करके इसे live किया गया तो उसके हिसाब से थोड़ा तो इसके quality पे भी बात किया जा सकता है जो कि मुझे average और awesome दोनों 7 ही लगे क्योंकि कुछ जगा तो animation काफी immature लग रहा था especially शुरुवात में ही जहाँ विलेन का जो spaceship दिखाया गया है तो वहीं भैरो और उसकी city का overall setup बहुत ही शांदार लगा detailing काफी अच्छी है और जो actually में surprise भी करती है तो salute to Nagashwin and his creative team जो इस project के लिए इतनी बारिके से काम कर रहे है पर यहाँ यह कहा जा सकता है कि इस animated show में जो थोड़ी बहुत कमिया थी उसे इसके screenplay और dialogues बहुत अच्छे से cover up करते हैं जिसकी वज़े से ही आपका ध्यान इसके animation से ज़्यादा इसके world को समझने में लग जाएगा और जैसे कि मैंने कहा कि यह एक kind of introductory type का video है जिसका काम ही लोगों को इस world से introduce करवाना है तो यह कहा जा सकता है कि उसमें वो पूरी तरीके से सफल हो गए है अब अगर आगे बढ़ें और इसकी basic story की बात करें तो यह animation वैसे तो बुज़ी और बहरों के मिलने की कहानी को short में समझाता है पर साथ ही यह भी बताता है कि वहाँ के लोग कैसे रहते हैं सर्वाइब कैसे करते हैं पानी जैसे basic चीजों को कैसे खरी देते हैं downtown और complex क्या है उसके बारे में भी थोड़ा सा hint दिया गया है वसे इन सारी चीजों को reveal करने के सांसा यह थोड़ा doubt को clear करती भी है और थोड़ा confusion बढ़ा भी देती है लाइक जब से इस film का code name project के था तब लोगों ने ऐसा अंदाजा लगाया था कि इसमें प्रभास एक future का warrior हो सकता है with supernatural powers पर बाद में जब इस project का नाम कलकी वर्थ तब ऐसा कहा जा रहा था कि प्रभास के पास एक divine power होगा जिसके कारण ही वो कलकी आवतार लेगा पर बुझी के teaser के साथ लोगों का ये अंदाजा भी गलत हो गया और लोगों ने सुचा कि हो सकता है प्रभास एक robotic या mechanical super genius होगा जो कबार से भी जुगार कर लेता है और उसे एक useful machine बना लेता है just like Tony Stark पर इस animated show के बाद ये पहचान भी बदल गई actually बुझी ही एक super genius tiny robot है जो प्रभास की help करती है इस super car को बनाने में और शुरुबात में बुझी actual में प्रभास को ही use करती है ताकि वो एक ऐसा vehicle बना सके जिसकी मदद से वो complex में enter कर सके वसे complex के अंदर तो दोनों ही जाना चाहते हैं पर एक और जहाँ प्रभास इसलिए जाना चाहता है ताकि वो इस poor place से बाहर निकल कर complex जैसे high five जगा में पहुँच जाए जहाँ उसे साफ हवा, अच्छे कपड़े, अच्छा खाना मिले और overall उसकी lifestyle अच्छी हो जाए तो वही बुझ्जी इसलिए एंटर करना चाहती है क्योंकि वो पहले से ही वहां की member थी और वो वहां promote होना चाहती थी पर फिलाल तो दोनों ही इसमें success नहीं हो पाते हैं क्योंकि plane crash होने के बाद से बुझ्जी के सारे connections complex से हटा दिया गया है और जब complex ही पुरानी member ही वहां enter नहीं कर पा रही है तो सोचो भैरों को उस जगह पे enter करने में कितनी मशक्कत करनी पड़ेगी तो इसके आगे के story तो definitely हमें फिल्मे में ही देखने मिलेगी तो अब तो ये clear हो चुका है कि फिलाल प्रभास के पास ना तो divine power है और ना ही वो कोई extraordinary genius है पर फिर भी वो दो reason से बहुती ज़्यादा special बनता है जिसे इस show में highlight भी किया गया है पहला ये की प्रभास एक powerful street fighter है जो किसी भी चीज को impossible नहीं मानता है और जो कि इसके हर dialogue से समझ में भी आता है और दूसरा ये की भैरो बहुती kind hearted होता है क्योंकि इस scene में वो एक बच्चे को उसके criminal होने के पाउजूद उसे बिना किसी punishment के छोड़ देता है हाला कि प्रभास यहां थोड़ा selfish होता है क्योंकि उसे वो stone मिल जाता है पर बुझ्जी भैरो की इस behavior से impress हो जाती है जिसके बाद वो दोनों partner बन जाते है अब ये दोनों मिलकर complex में enter कैसे करते हैं और बुझ्जी के actual story क्या है इसका जवाब तो होए definitely film में ही देखने मिलेगा पर जिस तरीके से भैरो का एक normal आदमी से super hero बनने तक का सफर दिखाया जा रहा है वो वाकई में काबिले तारीफ है लाइक फिलाल प्रभास के पास एक intelligent robot है उसके पास एक super car है और अब एक magical stone भी है जो आगे चल कर शायद उसके costume का power source बनेगा क्योंकि अभी तो फिलाल उसके पास कोई super hero costume नहीं है तो overall बहुत टाइम के बाद ऐसा feel हो रहा है कि कोई वाकई में एक true cinematic universe create कर रहा है जो हमें हर medium में देखने मिल रहा है अब सारा दारो मदार इसके film पे ही टिका हुआ है जो कि अगर super hit या blockbuster हो गई तो हमें एक नई फ्रेंचाजी और एक नए universe का उदाय होता हुआ नजर आएगा तो आज की इस वीडियो में फिलाल इतने ही दोस्तों अगर आप भी इस animated show को देख चुके हैं तो अपने विचार हमारे साथ share करना बिलकुल भी न भूले तो मिलते हैं दोस्तों जल्द ही अगले वीडियो में तक तक के लिए टाटा बाबाय एंड टेक केया